कॉछ आपके लिए एक और विंटर सिजन स्पेशल रेसिपी मैं लेकर आई हूँ जो है कॉण्ट सूप की रेसिपी और इस कॉण्ट सूप को मैंने ट्विस्ट देते हुए इसे प्लेन कॉण्ट सूप से मिक्स वेच कॉण्ट सूप बना लिया है तो काफि सारे लोग होते हैं जिन्हें कॉण्ट सूप पीना पसंद नहीं होता है just because of the taste क्यूंकि इसमें सिर्फ कॉण्ट का टेस्ट होता है जो एक सूप बना कर जब सर्फ किया जाता है तो लोगों को नहीं पसंद आता है बट अगर उस कॉण्ट सूप में अगर आपने मिक्स वेचिटेबल्स धेर सारी अपनी मन पसंद की डाल ले तो इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा यमी हो जाता है और हर किसी को यह बहुत पसंद आने वाला है तो आप जरूर ट्राइ करिए इस रेसिपी को और मुझे बताना मत भूलिए कि वो कैसी बनी थी तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं उससे पहले लाइक, शेयर, कॉमेंट जरूर कर लीजिए और अगर आप फर्स टाइम वीजिटर हैं सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले मेरे चैनल को फर मोर हेल्दी वीडियोस और पहला आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए जिससे न्यू नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे तो यहाँ पर देखें धेर सारी सबजिया मैंने लिए हैं जिसमें कैरट लिए हैं, फाइनली चॉप, साथ यहाँ पर फाइनली चॉप, फ्रेंच बीन्स मैंने लिए हुए हैं, रेड बैल पिपर, येलो बैल पिपर, ग्रीन कैपसिकम, हर सबजी को मैंने फाइनली चॉप तो कॉर्ण जाएगा तो अब हमने करना किया है धेर सारी जो कॉर्ण लिया से अल्मोस 80% मैं मिक्सर ग्राइंडर जार में डालकर ग्राइंड कर लूँगे और 20% पोर्शन है वह हम सेपरेट रख लेंगे यहां पर पानी मेरा बहुत अच्छे से बॉयल हो रहा है तो अब सब दर्दरा ही पीषना है तो आप इसे पर प्ल्समोड पे पीषेंगे तो यह बिल्कुल फाइन पेस्ट बन जाएगा जो हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए तो थोड़ा दर्दरा आपने से पीषना है और एक बार हम इसे मिक्स कर रहे हैं और अब मैं इसमें एट करूंगी स कॉल्ट और इसके अलावा भी हम कुछ नहीं डालेंगे एक बार नमक डालने के बाद हमें इसे मिक्स कर लेना है और मिक्स आने के बाद हम इसे एक बॉइल आने का वेट करेंगे जब इसमें एक बॉयल आ जाए तो अब हम इसको एक बार और चला लेते हैं मिक्स कर देखिए मैं स्पैचुला से एक बार मैंने हिला लिया है और अब इसकी लीट लगा कर मैं ऐसे 10 मिनट तक मैंने फ्लेम मेडियम रख लिया और उसे 10 मिनट तक कुक होने देंगे जिससे कि यह जो कॉर्ण है वो बहुत अच्छे से पक जाएं तो यहाँ पर देखिए एक बार आपने हिला लेना है और अब हम इसमें वो वेजटेबल्स डालेंगे जो थोड़ा टाइम लेती हैं कुक होने में अब एक बार इन्हें मिक्स मैंने कर लिया है और इसके बाद इसमें मैं डालूंगी ब्लैक पेपर पाउडर तो काली मिर्च पाउडर जितना भी आपको अपने टेस्स के अकॉर्डिंग ही रखना है और काली मिर्च का पाउडर एक बार डालने के बाद आपने फिर से एक बार इसे मिक्स कर लेना है और फिर इसकी लीड लगा कर हम इसे फाइफ मिनट के लिए कुक होने देंगे तो यहां पर देखिए आफ्टर फाइफ मिनट बहुत अच्छे से मेरा जो सूप है वो बॉइल हो रहा है और अगेन हम एक बार इसे चेक कर लेंगे और ब्रोकली देखिए अल्मूस काफी हद तक कुक हो गई है तो अब इस स्टेज में हमारे जो बची वी सबजियां जो कैपसिकम तीनों कलर के थे प्लस जिंजर था वो सारा हमने एड़ कर लिया और इसे एक बार मैंने फिर से अच्छे से हिला कर मिक्स कर लिया है और इस स्टेज में हमने टेस्ट कर लेना है अपना सॉल्ट और जो हमने ब्लैक पेपर डाला था उसका टेस्ट अगर आपको कम लगता है कहीं पर तो आप उसे एड़ कर लीजी बट मेरा पॉफेक्ट है तो मैं अब इसका लीड बंद करके मैं अगेन इसे फाइफ मिनट के लिए कुक होने दे रही हूँ तो पांच मिनट के बाद हम इसे एक बार चेक कर लेंगे देखे कितने अच्छे से इसमें बॉइल आ रहा है और पांच मिनट के बाद हमने फिर इन ही चेक कर लेना है और टोटल जो इसे कुक होने में टाइम लगेगा वो आपको 25 मिनट का टाइम लगने वाला है तो मुझे जो ब्लैक पेपर का जो टेस्ट हो थोड़ा कम लग रहा था और वो मैंने डाल लिया है और साथ ही मैंने इसमें हाफ स्पून के लगभग जो हमारा विनेगर होता है वो मैंने एट कर लिया था और साथ ही मैंने साथ से आठ दाने सिर्फ साथ से आठ दाने शूगर के एट किया है जिससे कि सारी चीज़ें एक साथ बैलेंस हो जाए और यहां पर देखिए जो सब की एक सूप की होनी चाहिए तो उसके लिए मैंने आपे वान इस्पून कॉन फ्लार ले लिया और उसे पानी के साथ मैं अच्छे से डाइल्यूट कर रही हूं इस तरीके सामें मिक्स करना है और एक बार मिक्स कर लेंगे उसके बाद मैं से सूप में डाल लूँगी और अगर हमने स्टियर करते रहना है और यहां पर देखे कितना अच्छा इसका कलर आया हुआ है साथ ही यह बहुत ही है प्रोटिन रिच है तो एक कॉन सूप को हम इतने अच्छे से चेंज करके मिक्स वैच कॉन सूप बना सकते हो साथ ही मैंने आपे ग्रीन ऑनियन और प्लस ग्रीन मिक्स वैच कॉन सूप रेड़ी है जो हर किसी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है सो इसे मैं सर्फ कर रही हूं और इस विंटर सिजन मैं जरू ट्राइ करिए इस कॉन सूप को मिक्स वैच कॉन सूप को